नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप ITR 3 assessment year 21-22 के लिए ITR 3 कैसे फाइल करेंगे अगर आपकी बिजनेस इनकम है तो। यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या प्रोसेस होगा और किस हिसाब से आप ऑनलाइन ई फाइलिंग पोर्टल पे ITR 3 को असेसमेंट ईयर 21-22 के लिए फाइल कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसको समझने के लिए बने रहे मेरे साथ वीडियो के एंड तक। तो दोस्तों, ITR 3 को फाइल करने से पहले आपको balance sheet प्रिपेयर कर लेना होगा। जैसा कि देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और balance sheet को प्रिपेयर कर लिया है। ठीक है, अगर आप balance sheet या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को प्रिपेयर करना चाहते हैं तो इसका एक्सेल फॉर्मेट का लिंक जो है वीडियो का डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से यूज़ करके आप प्रिपेयर कर सकते हैं। क्योंकि ITR 3 को प्रिपेयर करने के लिए आपको balance sheet और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट चाहिए। हालांकि मेरा जो केस है उसके अंदर ये जो balance sheet है वो ऑडिटेड है चार्टर्ड अकाउंटेंट के द्वारा, तो मैं ऑडिट वाली ITR बताऊंगा कैसे फाइल करना होगा। हालांकि नॉर्मल ITR और ऑडिट वाली ITR में माइनर सा फ़र्क होता है। ऑडिट वाली ITR में ऑडिटर की डिटेल्स जाती है और नॉर्मल होगी तो प्रोसेस सेम ही होता है, बस उसमें ऑडिटर की डिटेल नहीं जाएगी। तो दोस्तों चलिए बताता हूँ कि कैसे आपको ITR 3 file करना होगा। सबसे पहले क्या करना होगा, इनकम टैक्स के इस पोर्टल पे आ जाना होगा। इनकम टैक्स के इस पोर्टल पे आने के बाद आपको जाना है यहाँ से ई फाइल पे, इनकम टैक्स रिटर्न पे जाएंगे और यहाँ से डाउनलोड प्री फाइल डाटा इस पर क्लिक करेंगे। ठीक है, यहाँ से सबसे पहले हम अपना जो प्री फाइल डाटा है असेसमेंट ईयर 21-22 के लिए वो डाउनलोड करेंगे। यहाँ पे आ गए, यहाँ से आपको सेलेक्ट करना होगा असेसमेंट ईयर 21-22, जो करंट ईयर की अभी ITR accept कर रहे हैं उसी का आएगा आपका प्री फाइल डाटा। 21-22 ले लिया। यहाँ पे आपको एक डाउनलोड का टैब दिखता है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो जो इसका प्री फाइल डाटा होगा जेसन फॉर्मेट के अंदर वो डाउनलोड हो जाएगा। अभी क्या करना है, जो भी आपने इस प्री फाइल डाटा को डाउनलोड किया उसको आप कॉपी करके एक स्पेसिफाइड फोल्डर के अंदर सेव कर लेना। दोस्तों ये मैंने कर लिया सेव प्री फाइल डाटा को। अभी क्या करना है, यहाँ से आपको करना है लॉग आउट। लॉग आउट करने के बाद आपको होम पेज पे आना है। इनकम टैक्स का ये जो पोर्टल है इसके होम पेज पे आएंगे। होम पेज पे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड का एक और टैब दिखता है। आपको इस डाउनलोड वाले टैब पे क्लिक करना है, डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो ITR को प्रिपेयर करने वाले हैं हम ITR 3 को, वो ऑफलाइन टूल का यूज़ करके प्रिपेयर कर, क्योंकि अगर आप ऑनलाइन करके प्रिपेयर करोगे तो ऑनलाइन में साइट काफ़ी ज़्यादा अटकती है और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। हालांकि पुराने वाले पोर्टल पे ऑनलाइन का ऑप्शन नहीं था, यहाँ पे ऑनलाइन का ऑप्शन है कि ऑनलाइन भी आप ITR 3 को प्रिपेयर कर सकते हो। लेकिन जब आप ITR 3 को प्रिपेयर करने जाओगे ऑनलाइन तो उसमें टेबल बहुत सारी होती है, इस वजह से जो पोर्टल है ऑनलाइन पोर्टल वो चलता नहीं है स्मूथली।
तो आप टूल के अंदर अगर आप प्रिपेयर करोगे ITR 3 को तो ईजीली और स्मूथली तरीके से आप ITR 3 को टूल के अंदर, ऑफलाइन टूल के अंदर प्रिपेयर कर सकते हो। देख सकते हैं ये है कॉमन यूटिलिटी, ITR 1 से ITR 4 तक आप इसके अंदर प्रिपेयर कर सकते हो। इसके अंदर ITR 1, ITR 2, ITR 3 and ITR 4 assessment year 21-22 के लिए एनेबल कर दिया गया इस यूटिलिटी के अंदर, आप प्रिपेयर कर सकते हो ईजिली। क्या करना है, इसको कर लेना है डाउनलोड, डाउनलोड करके करना है सिस्टम में सेव और फिर उसके बाद इसको करना है ओपन। मैंने पहले से डाउनलोड किया है, चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। सो दोस्तों देख सकते हैं ये मैंने यूटिलिटी कर लिया है ओपन। ठीक है, अभी यूटिलिटी ओपन करने के बाद सिंपल कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद इस फाइल रिटर्न पे क्लिक करना है। यहाँ से जो हमने डाउनलोड किया है प्री फाइल डाटा को इंपोर्ट प्री फाइल डाटा पे क्लिक करके, ठीक है, जियोसन फाइल को इंपोर्ट करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। सबसे पहले आपको यहाँ पे लिखना होगा पैन नंबर। चलिए पैन नंबर लिख लेते हैं। पैन नंबर लिख लिया, असेसमेंट ईयर ले लिया, असेसमेंट ईयर 21-22 की फाइल कर रहे हैं। प्रोसीड पे क्लिक कर दिया। अभी अटैच करेंगे जियोसन फाइल को जो हमने डाउनलोड किया है प्री फाइल डाटा को, उसको अटैच करेंगे। ये मैंने अटैच कर दिया, देख सकते हैं इंपोर्ट हो गया सक्सेसफुली। प्रोसीड पे क्लिक करना है। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद ये पैन नंबर आ गया, नेम आ गया टैक्स पेयर का, असेसमेंट ईयर 21-22 और आज की डेट आ गई जिस दिन इंपोर्ट किया है, ठीक है, उसकी डेट आ गई। अभी फाइल रिटर्न पे क्लिक करना है। फाइल रिटर्न पे क्लिक करने के बाद सेलेक्ट करना है इंडिविजुअल हूँ, कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। ITR select करेंगे, ITR 3 file कर रहे हैं। अभी प्रोसीड विद ITR 3 पे क्लिक कर दिया। तीन स्टेप है, पहले स्टेप में वैलिडेट करेंगे रिटर्न को, दूसरे में कंफर्म और तीसरे में वेरीफाई। चलिए शुरू करते हैं, let's get started. ठीक है, अब ये रिटर्न फाइलिंग के क्वेश्चन को पूछ रहा है कि किस वजह से रिटर्न फाइल कर रहे हैं। तो मेरी यहाँ पर जो टैक्सेबल इनकम है वो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज़्यादा है, इसलिए इस वाले ऑप्शन को ले लिया। आप चाहे तो इन दोनों ऑप्शन में से जो भी आपका एप्लीकेबल है वो ले सकते हैं। जैसे अगर 139 सबसेक्शन उनके 7 प्रोवाइजो को आप कंप्लाई करते हैं तो ये ले सकते हैं, या फिर अदर्स भी ले सकते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे देख सकते हैं शेड्यूल्स है, बहुत सारी शेड्यूल्स है जो आपको भरनी होगी। सबसे पहला आता है जर्नल डिटेल्स, जर्नल डिटेल्स की शेड्यूल्स है। फिर उसके बाद income, business income, depreciation, deduction, tax और अदर्स शेड्यूल है। ठीक है, सबसे पहले पार्ट ए पे टिक हो गया, जनरल डिटेल यहाँ पे भरेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया, कंटिन्यू कर देंगे। ठीक है, हमने सेलेक्ट किया हुआ है 31 शेड्यूल्स को। बैक करके आप चाहे तो यहाँ पे जो भी आपका शेड्यूल्स बनता है वो शेड्यूल्स ले सकते हैं। जैसे अगर आपकी सैलरी से इनकम बनती है तो सैलरी वाले को ले सकते हैं। मेरी सैलरी से इनकम नहीं बनती, मैंने इसे अनटिक कर दिया। कैपिटल गेन से नहीं बनती, इसको भी अनटिक कर दिया। शेड्यूल 12 112 ए का भी नहीं है, अनटिक कर दिया। ये भी शेड्यूल नहीं है हमारी। अदर सोर्स से इनकम नहीं है। और इसके अलावा पार्टनरशिप फॉर्म से इनकम भी नहीं है हमारी, पास थ्रू इनकम नहीं है, ये नहीं है, तो हमारी इनकम बिजनेस इनकम से है। तो बिजनेस वाले पे जाके schedule, nature of business, balance sheet, manufacturing account, अगर मैन्युफैक्चरिंग है तो मैन्युफैक्चरिंग लेना होगा, ट्रेडिंग है तो ट्रेडिंग लेना होगा। हालांकि यहाँ पे ये मैन्युफैक्चरिंग है तो मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट ले लिया, ट्रेडिंग ले लिया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट आ गया, अदर इन्फॉर्मेशन आ गई, क्वांटिटिव डिटेल्स नहीं चाहिए हमें, income from business and profession से निकल के आएगी detail, schedule, tax on secondary adjustment ये नहीं है हमारे लिए एप्लीकेबल, बाकी ओके है। इसके अलावा बात करें डेप्रिसिएशंस में तो प्लांट एंड मशीनरी के ऊपर डेप्रिसिएशंस इसकी डिटेल देनी होगी। हालांकि बात करूँ तो फिक्स एसेट्स नहीं है मेरे पास, balance sheet में आ जाते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखते हैं करंट एसेट्स है, फिक्स एसेट्स नहीं है, तो मैं डेप्रिसिएशन की डिटेल्स को यहाँ नहीं दे रहा हूँ। अगर आपकी फिक्स एसेट्स है तो इस पर क्लिक करके आप डेप्रिसिएशन वाले डिटेल को येस नो कर सकते हैं। ये हटा रहा हूँ मैं दोनों ही क्योंकि डेप्रिसिएशंस नहीं है मेरे पास, ये भी हटा दिया, अनऑब्जर्व डेप्रिसिएशन। उसके बाद डिडक्शंस की बात करें, अगर आपकी कोई डिडक्शंस है तो डिडक्शंस वाली शेड्यूल्स को ले सकते हैं। हालांकि मेरी यहाँ पे कोई भी डिडक्शन नहीं है तो मैं इसे अनटिक कर रहा हूँ क्योंकि डिडक्शन है नहीं तो लेने का कुछ फ़ायदा नहीं है। टैक्स, जो टैक्स बनेगा वो निकल के यहाँ पे आएगा। डिटेल ऑफ पेमेंट्स क्या आ जाएगी, TDS and TCS अगर कुछ कटा है तो वो ले सकते हैं, हालांकि मेरे पास TDS and TCS नहीं है। इसके अलावा अदर्स के अंदर अदर शेड्यूल की बात करें तो अदर शेड्यूल में करंट ईयर कोई लॉस कैरी फॉरवर्ड है तो वो ले सकते हैं, ये भी नहीं है हमारा। बाकी दोस्तों और जो शेड्यूल्स है जैसे करंट ईयर का लॉस अगर कुछ है तो उसकी डिटेल, ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस है उसकी डिटेल, कैरी फॉरवर्ड लॉसेस है उसकी डिटेल, AMT है उसकी डिटेल, ठीक है। तो इस तरह का कोई डिटेल है नहीं मेरी, और अगर हम इसे अनटिक कर रहे हैं तो अनटिक हो नहीं रहा है। चलो कोई नहीं, बता दूंगा कैसे इनकी डिटेल को, बस आपको कंफर्म करना है अगर डिटेल नहीं है आपकी तो, ठीक है। जो जो शेड्यूल्स थे हमारे पास एप्लीकेबल मैंने उसको सेलेक्ट कर लिया, जो एप्लीकेबल नहीं थे उसे अनसेलेक्टेड कर दिया, ठीक है दोस्तों। अब ये आ गए हम जर्नल के अंदर। जर्नल में पार्ट ए की डिटेल देनी होती है, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, कंटिन्यू कर देंगे। यहाँ पे 16 हमने शेड्यूल्स को सेलेक्ट किया हुआ है, कंटिन्यू कर दिया। बोलते हैं कि न्यू टैक्स रिजीम को आप लेना चाहते हैं, नहीं, नो पे क्लिक कर दिया, कंटिन्यू कर दिया। सैलरी से रिलेटेड कोई एग्जम्पशन है आपकी तो वो दे सकते हैं, तो यहाँ भी मेरी एग्जम्पशन नहीं है कुछ भी, कोई सैलरी इनकम नहीं है मेरी। कोई डिडक्शन है वो दे सकते हैं, मेरी डिडक्शंस भी नहीं है। कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। अब बिजनेस के अंदर आते हैं। बिजनेस में बोलता है कि क्या आपने प्रेजम्पटिव टैक्सेशन को ऑप्ट किया हुआ है सेक्शन 44 AD को, नहीं। बेनिफिट ले रहे हो तो वो बता सकते हो कि हाँ आप सेक्शन 44 AD के बेनिफिट्स को ले रहे हो, मतलब प्रेजम्पटिव बेसिस पे अगर आपकी इनकम है या कोई डिटेल्स है तो उसकी डिटेल दे सकते हो। तो ये भी नहीं है हमारा, प्रेजेंटिव बेसिस पर नहीं है। ओके कर दिया हमने। अब हमारे पास शेड्यूल्स की समरी आ गई, जो जो शेड्यूल्स हमें फिल करना है, ठीक है। जो हमने सेलेक्ट किया शेड्यूल केवल वही फिल करना होगा। सबसे पहले जनरल इन्फॉर्मेशन, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद जो बेसिक डिटेल्स है, जो जनरल डिटेल्स है वो भरनी होगी, वो हमें यहाँ पे दिखाएगा क्योंकि ये प्री फिल्ड डाटा से उठा लेता है बेसिक डिटेल। जैसे कि देख सकते हैं परमानेंट इन्फॉर्मेशन में इसने नाम ले लिया ऑटोमेटिक ही, ठीक है। ये देख सकते हैं PAN number, date of birth और ये आधार नंबर। कॉन्टैक्ट डिटेल्स के अंदर कॉन्टैक्ट डिटेल्स आ जाएगी जो ई फाइलिंग पोर्टल पे है। ये सब जो प्री फाइल डाटा है उससे उठाया इसने। फाइलिंग सेक्शन ले लिया इसने कि कैसे आप ITR को फाइल कर रहे हैं, रिवाइज ITR है या ओरिजिनल ITR है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ओरिजिनल ITR file कर रहा हूँ, इस पर टिक कर लिया मैंने, ठीक है। उसके बाद बोलता है कि न्यू टैक्स रिज्यूम को ऑप्ट कर रहे हैं, नो, नो पे क्लिक कर दिया मैंने। उसके बाद नीचे आ जाते हैं, रेजिडेंशियल स्टेटस में यहाँ सेलेक्ट करना होगा। मैं पहले वाले ऑप्शन को ले रहा हूँ, 182 दिन या उससे ज़्यादा मैं इंडिया के अंदर रहा हूँ प्रीवियस ईयर में, तो यहाँ पे रेजिडेंट आ जाएगा। फिर बोलता है कि 115H का आप क्लेम कर रहे हैं बेनिफिट, नहीं। फिर बोलता है कि इंटरनेशनल फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है, नहीं। ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा रिटर्न फाइल हो रही है, नहीं, नहीं, यहाँ पे है नहीं। ऑथराइज डायरेक्टरशिप है किसी कंपनी के अंदर प्रीवियस ईयर में, नहीं, नो पे क्लिक कर दिया। अगर फॉर्म है पार्टनरशिप फॉर्म तो उसकी डिटेल दे सकते हैं, नहीं। अनलिस्टेड इक्विटी शेयर को आपने इन्वेस्ट किया हुआ है, अनलिस्टेड इक्विटी शेयर के अंदर आपने इन्वेस्ट किया हुआ है या हेल्ड किया हुआ है तो उसकी डिटेल दे सकते हैं, नो, ये भी नहीं है हमारी। सेव पे क्लिक कर देंगे। ऑडिट इन्फॉर्मेशन के अंदर आए तो मैंने बताया आपको कि मैं यहाँ पे ऑडिट के लिए लाइबल हूँ, ठीक है, क्योंकि मेरी जो टर्नओवर है वो 1 करोड़ से ज़्यादा है, इस कारण मैं यहाँ पे ऑडिट के लिए लाइबल हूँ। तो मैं यहाँ पे ऑडिट की इन्फॉर्मेशन को फर्निश करूँगा। अगर आप ऑडिट के लिए लाइबल नहीं हो तो इस ऑप्शन को मत लेना, ठीक है। मैं इस ऑप्शन को फिल कर रहा हूँ। जैसे बोलता है कि आप अकाउंट्स को मेंटेन करने के लिए लाइबल हैं, यस। उसके बाद बोलता है कि क्या आप ऑडिट के लिए सेक्शन 44AB के अंदर लाइबल हैं, यस, यस पे क्लिक कर दिया। और 92E नहीं ले रहा हूँ मैं, 92E के अंदर ऑडिट के लिए लाइबल नहीं हूँ मैं, नो पे क्लिक कर दिया। उसके बाद बोलता है कि अगर आप लाइबल है अदर ऑडिट रिपोर्ट को फर्निश करने के लिए तो उसकी डिटेल देनी होगी, कौन से कोड के अंदर आप ऑडिट हुआ है आपका और ऑडिट की डेट क्या है। तो अदर ऑडिट रिपोर्ट के लिए हम लाइबल नहीं है, नो पे क्लिक कर दिया। उसके बाद बोलते हैं कि किसी और एक्ट के अंदर आप ऑडिट के लिए लाइबल हैं, नहीं, नो पे क्लिक कर दिया, किसी और एक्ट में नहीं है लाइबल, सेव पे क्लिक कर दिया।
यहाँ बोलता है कि क्या आपने चार्टर्ड अकाउंटेंट के द्वारा ऑडिट कराया है, यस, यस पे क्लिक कर दिया। बोलता है 44AD को आप ऑप्ट कर रहे हो, नहीं, ये भी नहीं ले रहे हम 44AD। तो सबसे पहले ऑप्शन आपको लेना होगा, सबसे पहले ऑप्शन यहाँ पे ऑडिट के लिए लेना है कि मेरी जो टर्नओवर है वो 1 से 10 करोड़ के बीच में है, ठीक है। तो मैंने इसको यस कर लिया। 1 से 10 करोड़ से 1 से 10 करोड़ के बीच में होती है तब आपको यस करना होगा, और इससे ज़्यादा होती है तो नो करना होगा। अब ये बोलते हैं कि क्या आपकी टर्नओवर जो है, जो आपने सेल करी है या परचेज़ करी है, रिसीव है या पेमेंट है, क्या 5% से एक्सीड हो रहा है कैश के अंदर? अगर एक्सीड हो रहा है तो उसको आप यस नो कर सकते हैं। ये बोलते हैं कि यहाँ बोलते हैं कि प्रीवियस ईयर के अंदर क्या आपकी 5% से एक्सीड नहीं हुई है, नो, मेरी 5% से एक्सीड हो गई है। दोनों ऑप्शन को मैंने नो कर दिया है, ठीक है। अब चार्टर्ड अकाउंटेंट के द्वारा जो फर्निश किया है अपने ऑडिट रिपोर्ट को, यहाँ पे आपको सीए की डिटेल देनी होगी, जैसे date of furnish of audit report और डेट ऑफ ऑडिट रिपोर्ट देनी होगी। फिर यहाँ पे आपको ऑडिटर का नाम, उसका मेंबरशिप नंबर, ठीक है, ये सब डिटेल फिल करनी होगी। तो चलिए सबसे पहले सेलेक्ट कर लेते हैं date of furnish of audit report. तो यहाँ से आप ऑडिट रिपोर्ट की डेट को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे सेम आज की डेट में ही ऑडिट मैंने कराया है और आज ही इसको फर्निश कर रहा हूँ, आज ही की डेट है, तो दोनों में मैंने सेम डेट ली हुई है। अभी नेम ऑफ the auditor, जो ऑडिट रिपोर्ट में साइन करेगा, ऑडिटर का नाम लिख दिया, उसका मेंबरशिप नंबर लिख लेते हैं। यहाँ से मेंबरशिप नंबर दिख जाएगा, ये देखते हैं। मेंबरशिप नंबर को कॉपी करके मैं यहाँ कर देता हूँ पेस्ट। मेंबरशिप नंबर पेस्ट कर दिया। प्रोप्राइटरशिप है या फर्म है तो नेम ऑफ ऑडिटर, तो नेम सेम वही आएगा। और पार्टनरशिप फर्म है या प्रोप्राइटरशिप है तो फर्म रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना होगा। तो प्रोप्राइटरशिप के केस के अंदर फर्म रजिस्ट्रेशन नंबर होता नहीं है, तो उस केस में क्या करेंगे आप 008 बार 8 डिजिट तक 00 लिख देना। 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 डिजिट तक 00 लिखने के बाद अब आपको पैन नंबर लिखना होगा प्रोप्राइटर का। पैन नंबर लिख दिया। अब आधार नंबर लिखना होगा। मैंडेटरी नहीं है पार्ट, चाहे तो आप आधार नंबर छोड़ भी सकते हैं। मैं यहाँ पे आधार नंबर छोड़ रहा हूँ, ठीक है। बाकी डिटेल दे दिया, कंफर्म पे क्लिक करेंगे। ये बोलता है कि क्या यहाँ पे एसएससी जो लोकेटेड है इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर और उसकी जो इनकम है कन्वर्टेबल फॉरेन एक्सचेंज के अंदर है, नहीं, नो पे क्लिक कर देते हैं। देखो ये आ गई बैंक की डिटेल, मैंने ये वाला बैंक ले लिया रिफंड के लिए। अभी कंफर्म पे क्लिक करना है। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद ये हमारी हो गई बेसिक डिटेल, जनरल डिटेल जो हमने यहाँ पे दे दी।
देख सकते हैं जनरल डिटेल कंफर्म हो गया, ग्रीन से ऐसे टिक हो गया। अभी क्या करना है, नेचर ऑफ बिजनेस, बिजनेस का जो नेचर है वो देना होगा। तो यहाँ पे आपको डिटेल को ऐड करना होगा। ऐड डिटेल्स पे जाके सबसे पहले आपको कोड सेलेक्ट करना होगा, कौन से कोड के अंदर फॉल करता है आपका। जैसे मैन्युफैक्चरिंग करता है, ये बैग्स को बनाता है, तो मैं यहाँ पे लूँगा मैन्युफैक्चरिंग, हाँ manufacture of luggage, hand bags और सेडलर, ये ले लिया। ट्रेड का नाम लिख लेंगे, ट्रेड का नाम जो हमने balance sheet में ऊपर दिया है वही सेम नेम कॉपी कर लेंगे। और यहाँ से मैं ट्रेड का नाम लिख लेता हूँ। ट्रेड का नाम लिखने के बाद डिस्क्रिप्शन में कुछ डिटेल है तो आप लिख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन कुछ भी नहीं है मेरा, ऐड पे क्लिक कर दिया। ठीक है, बिजनेस की डिटेल आ गई, नेचर ऑफ बिजनेस आ गया, कंफर्म पे क्लिक कर दिया। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद नेचर ऑफ बिजनेस की डिटेल मैंने दे दिया। अब यहाँ पे ये ग्रीन से टिक हो जाएगा। ठीक है, अगला आता है, अब बोलता है balance sheet की डिटेल देनी होगी, तो प्रोवाइड your confirmation पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे balance sheet की डिटेल देते हैं। सबसे पहले यहाँ पे है एप्लीकेशन ऑफ फंड, ठीक है, तो इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आ जाएंगे balance sheet पे, ये है मेरे पास balance sheet. ठीक है दोस्तों, ऐड डिटेल्स का ऑप्शन आ गया, इस पर क्लिक करना है आपको ऐड डिटेल्स पे। अब आपको यहाँ पे एप्लीकेशन ऑफ फंड की डिटेल देनी होगी, यानी एसेट साइड्स की डिटेल को देंगे। सबसे पहले फिक्स एसेट्स के बारे में पूछता है, तो फिक्स एसेट्स हमारा कुछ है नहीं। अगर आपके पास फिक्स एसेट्स है तो उसकी ग्रोस वैल्यू दोगे, फिर उसमें जो डैप लेस हुआ वो दोगे, नेट वैल्यू अपने आप निकल जाएगी। इसके बाद इन्वेस्टमेंट पूछता है, कुछ इन्वेस्टमेंट है तो वो दे सकते हैं। इन्वेस्टमेंट देख लेते हैं, ये रहा ऑफिस के अंदर है ऑफिस इन्वेस्टमेंट, ये है 13,80,320 की। तो short term investment equity share के अंदर है, प्रेफरेंस शेयर के अंदर है, डिबेंचर्स का है, ठीक है, और government and other security quoted और government and other securities unquoted. तो मैं यहाँ पे इस वाले ऑप्शन में डिटेल्स को भर रहा हूँ, government and other security quoteds के अंदर कितना है 13,80,320, 13,80,320। ठीक है, ये दे दिया हमने। नीचे आ जाते हैं, करंट एसेट्स की डिटेल्स को पूछ रहा है। करंट एसेट्स की डिटेल में सबसे पहले पूछता है कि स्टोरेज यानी स्टॉक का पूछ रहा है। तो वो जो जो डिटेल फिल करते जा रहे हो इसे आप मार्किंग करते जाओ। इसे रेड से मार्क कर लिया मैंने, इसको भी रेड से मार्क कर लिया। अभी सबसे पहले स्टॉक पूछा इसने, तो ये है स्टॉक हमारे पास। इसको भी मैं डेसिमल प्लेसेस को बंद कर लेता हूँ ताकि रिपोर्ट करने में आसानी रहे। 3654,291। तो स्टॉक जो है हमारा यहाँ पे फिनिश गुड का स्टॉक है, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ 3654,291।
ठीक है, ये लिख दिया हमने 3654 291, इसे कर दिया मार्क। अगला पूछता है ये सन्ड्री डेटर के बारे में, तो सन्ड्री डेटर हमारे पास ये रहा। ठीक है, 10 15 20 75। चलिए लिख लेते हैं 10 15 20 75, ये लिख दिया हमने सन्ड्री डेटर, इसको भी टिक कर दिया। अगला पूछता है ये cash in hand, cash in hand यहाँ पे होगा, ये देख सकते हैं कैश इन हैंड है 634 778, 634 778 हमने कैश इन हैंड लिख दिया, इसको कर दिया टिक। अब बोलता है टीडीएस रिसीवेबल है, इसके हिसाब से चलेंगे। बैलेंस विद बैंक बोलता है, बैलेंस विद बैंक ये रहा 2359 917, 2359 917, ये हमने लिख दिया बैलेंस विद बैंक, इसको टिक कर दिया। उसके बाद अगला आता है अदर एसेट्स के बारे में पूछ रहा है, तो अदर एसेट्स में टीसीएस रिसीवेबल और सिक्योरिटी डिपॉजिट ये दोनों लिख सकते हैं। ठीक है, अदर करंट एसेट्स के अंदर मैं इन दोनों को टोटल करके लिख सकता हूँ। तो अगर मैं इन दोनों का टोटल करूँ तो ये हो रहा है 60,192, तो यहाँ लिख दूंगा मैं 60,192। ठीक है, ये मैंने लिख दिया अदर एसेट्स के अंदर, इन दोनों को टिक कर देते हैं। ठीक है, ये एसेट साइड्स कंप्लीट हो गई और कोई डिटेल नहीं है। नीचे पूछता है कोई लोन इन एडवांस है तो वो दे सकते हैं, हमारा कोई लोन इन एडवांस नहीं है। ठीक है, और उसके बाद ये है करंट लाइबिलिटी एंड प्रोविज़न। अब करंट लाइबिलिटी के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले आ जाता है सन्ड्री क्रेडिटर, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा यह है सन्ड्री क्रेडिटर, कितना है दोस्तों ये 6984485, 6984485, 485, ये हमने सन्ड्री क्रेडिटर की डिटेल दे दी, इसको भी टिक कर दिया। उसके बाद नीचे आता है, उसके बाद नीचे आ गया लाइबिलिटी फॉर लीज एसेट्स, नहीं है, ये भी नहीं है। इंटरेस्ट एक्रूड नहीं है, इसके ऊपर जो इंटरेस्ट एक्रूड बना है वो interest accrued but not due on loans, ये भी नहीं है हमारा। नीचे आ जाते हैं प्रोविज़न फॉर इनकम टैक्स, अगर कोई प्रोविज़न है इनकम टैक्स का वो दे सकते हैं। लीव इनकेसमेंट है, ग्रेजुएटी है वो दे सकते हैं, अदर कोई प्रोविज़न है वो दे सकते हैं। तो अदर प्रोविज़न में हमारे पास ये दोनों बनते हैं, ड्यूटी एंड टैक्सेस और ऑडिट फीस पेबल। तो मैं इसको इकट्ठा लिख सकता हूँ दोस्तों 200 117, 200117, ये मैंने इकट्ठा लिख दिया अदर प्रोविज़न के अंदर, ड्यूटी एंड टैक्सेस और ऑडिट फी पेबल। अभी हमारे पास ये लोन है और ये सारा का सारा अनसिक्योर्ड लोन के अंदर है। नीचे आते हैं, लोन की डिटेल शायद ऊपर पूछ रहा था, देख लेते हैं एक बार। करंट एसेट्स एंड लोन का है, करंट एसेट से रिलेटेड है, लाइबिलिटी वाला नीचे आएगा, loan and advance. Current liabilities के अंदर ये है लोन लाइबिलिटी का, लाइबिलिटी वाला लोन नहीं है इसमें। अभी हमने एप्लीकेशन ऑफ फंड की डिटेल दे दी, सेव पे क्लिक कर दिया। सेव पे क्लिक करने के बाद अभी सोर्स ऑफ फंड पे जाना होगा, उसकी डिटेल देनी होगी। ऐड डिटेल पे क्लिक कर दिया। सबसे पहले प्रोप्राइटर की कैपिटल पूछ रहा है, तो कैपिटल अकाउंट हमारी ये है, जिसमें से ओपनिंग ये है, प्रॉफिट का पोर्शन ये आया, ड्राइंग लेस होने के बाद नेट कैपिटल मेरी ये निकली है 37,80,440। यहाँ मैं लिख दूंगा 37,80,440 का अमाउंट, ठीक है, ये लिख दिया। ये टिक कर लेते हैं इसको, ठीक है दोस्तों, ये टिक कर लिया मैंने। उसके बाद नीचे आते हैं, कोई रिजर्व एंड सरप्लस है, कैपिटल रिजर्व है, उसकी डिटेल दे सकते हैं। इस तरह की कोई भी डिटेल नहीं है। लोन फंड की बात करें तो लोन है मेरे पास, अनसिक्योर्ड लोन है, सिक्योर्ड लोन आ गया। उसके बाद ये आ गया अनसिक्योर्ड लोन फ्रॉम अदर्स, तो देख सकते हैं ये है अदर्स से लोन सिक्योर लिया हुआ, अनसिक्योर्ड लोन लिया हुआ अदर्स से, तो ये है 72,76,531 का अमाउंट, 72,76,531 का अमाउंट मैंने दे दिया, ठीक है दोस्तों। बाकी और डिटेल नहीं है मेरी, कोई डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी भी नहीं है, तो ऐड पे क्लिक करूँगा। ऐड पे क्लिक करने के बाद ये आ गया हमारा सोर्स ऑफ फंड का अमाउंट, ठीक है, 1,10,56,971, और ये आ गया एप्लीकेशन ऑफ फंड का अमाउंट 1,10,56,971। तो बिल्कुल सेम है, फ़र्क नहीं है, दोनों में फ़र्क नहीं होना चाहिए। सोर्स ऑफ फंड और एप्लीकेशन ऑफ फंड डिफरेंस नहीं होना चाहिए। अगर कोई डिफरेंस आएगा तो प्रॉब्लम हो सकती है। ओके हो गया, कंफर्म पे क्लिक कर दिया, ओके कर दिया। बोलता है आइटम नंबर 5 की डिटेल हमने भरी नहीं है, हमारी वहाँ पे एप्लीकेबल नहीं थी। ओके पे क्लिक कर दिया, ठीक है। यहाँ पे मैंने balance sheet की डिटेल दे दी। अभी बात करते हैं मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट की, तो मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट की डिटेल दे देते हैं। मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में यहाँ से trading and profit and loss account है, यहीं से डिटेल्स को भरेंगे। सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक रॉ मटेरियल का, वर्क इन प्रोसेस का नहीं है हमारे पास। परचेज बोलता है कि कोई परचेज है तो उसकी डिटेल दे दो, परचेज है हमारे पास, परचेज ये रही। इसको भी मैं यहाँ पे डेसिमल प्लेसेस को बंद कर लेते हैं, राउंड ऑफ में वैल्यूज़ ले लेते हैं। यहाँ पे राउंड ऑफ में वैल्यू ले रहा हूँ मैं। तो परचेज ये है हमारी, ये देख सकते हैं। इसको कॉपी करके पेस्ट करने की कोशिश करके देखते हैं, नहीं पेस्ट नहीं होगा, लिखना पड़ेगा। तो 72,776,192, चलिए लिख लेते हैं 72,776,192, ये मैंने परचेज लिख ली।
ठीक है। उसके बाद अगला जो जो होता जाएगा टिक करते रहना। परचेज हो गया। उसके बाद नीचे आते हैं डायरेक्ट एक्सपेंसेस में पूछ रहा है कि डायरेक्ट एक्सपेंसेस में क्या क्या है, जैसे carriage inward, power and fuel या अदर डायरेक्ट एक्सपेंसेस। तो ये रहा इनवर्ड है, फ्रेट कार्टेज इनवर्ड 44,149, यहाँ लिख लूँगा मैं 44,149। फिर है उसके बाद ये ओके हो गया। ये ओपनिंग स्टॉक है, ये आगे देंगे डिटेल। उसके बाद लगभग कोई और डिटेल नहीं है हमारी। फैक्ट्री ओवरहेड के अंदर डिटेल्स नहीं है हमारी। फैक्ट्री ओवरहेड में जैसे आपका आता है इनवर्ड वेजेस हो गया, फैक्ट्री रेंट हो गया, फैक्ट्री इंश्योरेंस हो गया, ये नहीं है कुछ भी हमारा। सेव पे क्लिक कर दिया। सेव पे क्लिक करने के बाद यहाँ से क्लोजिंग स्टॉक की डिटेल्स को पूछ रहे हैं। चलिए यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक की डिटेल्स को दे देते हैं। Raw material work in process, ये वाला क्लोजिंग स्टॉक नहीं है हमारा, हमारा फिनिश गुड्स का है, तो उसकी डिटेल्स जो है वो आगे देनी होगी। कंफर्म पे क्लिक कर दिया। मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट की डिटेल दे दी मैंने। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ से ट्रेडिंग अकाउंट की डिटेल देनी होगी। प्रोवाइड your information पे क्लिक करेंगे। सबसे पहले बोलता है revenue from operations, add details पे क्लिक करेंगे और यहाँ से रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस मतलब सेल्स की डिटेल देनी होगी। सेल्स ऑफ गुड्स का अमाउंट कितना है वो यहाँ पे देना होगा। एडिट पे क्लिक कर दिया और यहाँ पे सेल्स ऑफ गुड्स का अमाउंट देंगे। सेल्स ऑफ गुड्स का अमाउंट ये है 78,273,179, 78,273,179। ये दोस्तों हमने सेल की डिटेल दे दी, ठीक है। सेव वाले बटन पे क्लिक कर दिया। प्रोफेशन से आप अगर आपका रिसीट्स है तो उसकी डिटेल दे सकते। प्रोफेशन से हमारा कोई भी रिसीट्स नहीं है, कोई भी ड्यूटी, टैक्सेस या कोई भी अदर रिसीवेबल जो है उसकी डिटेल दे सकते हैं, ठीक है। तो इसके अलावा और कोई अदर रिसीवेबल नहीं है हमारी। ऐड पे क्लिक कर दिया। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस ये निकल के आ गया हमारा, ठीक है। अभी जो डेबिट हुआ है ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर उसकी डिटेल देनी होगी। सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक यहाँ देना होगा। ओपनिंग स्टॉक ये है 7541666, 7541666 दे दिया हमने यहाँ पे। उसके बाद कोई परचेज़ जो है वो दे सकते हो, परचेज़ नहीं है यहाँ पे, हमने पहले ही मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में दे दिया है। उसके बाद कोई डायरेक्ट एक्सपेंसेस है तो वो दे सकते हो। तो इसके अलावा कोई और अदर डायरेक्ट एक्सपेंसेस नहीं है मेरे पास। और यहाँ से ड्यूटी एंड टैक्सेस जो है वो आप दे सकते हो। ड्यूटी एंड टैक्सेस कुछ है आपका पेबल या पेड, ठीक है, गुड्स एंड सर्विसेज के परचेज के रिस्पेक्ट में, तो वो दे सकते हैं, वो हमारा यहाँ पे नहीं है। अभी हमें यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक की डिटेल देनी है, ये दे सकते हैं क्लोजिंग स्टॉक, यहाँ लिख लेते हैं क्लोजिंग स्टॉक, ये है हमारा 3654291, 3654291 की क्लोजिंग स्टॉक की डिटेल दे दी। अब नीचे करेंगे ग्रॉस प्रॉफिट, ये निकल गया 1565463, ये देख सकते हैं 1565463, यानी ग्रॉस प्रॉफिट ठीक आ गया हमारा। अभी क्या करेंगे, कंफर्म पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमने अपने ट्रेडिंग अकाउंट की डिटेल्स दे दी। नीचे स्क्रॉल करते हैं, अब आ जाते हैं P&L पे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पे आ जाते हैं। ठीक है, ये हमारा आ गया ग्रॉस प्रॉफिट। अब जो P&L के अंदर डेबिट हुआ है, मतलब जो आपके एक्सपेंसेस है वो आएगा, इस पर क्लिक करेंगे, ऐड डिटेल्स पे क्लिक करेंगे। अब जो आपके एक्सपेंसेस है वो एक्सपेंसेस की डिटेल आपको ये देख सकते हैं, ये सारे एक्सपेंसेस इसकी डिटेल देनी होगी। तो सबसे पहले आ गया फ्रेट आउटवर्ड कोई है तो वो दे सकते हो। तो यहाँ पे बात करें, ये रहा फ्रेट फॉरवर्डिंग चार्जेस 4120, ये लिख लेता हूँ मैं 4120। उसके बाद कोई कंज्यूमेबल स्टोर है तो वो दे सकते हो, कंज्यूमेबल स्टोर नहीं है। पावर एंड फ्यूल का अमाउंट है तो वो दे सकते हो। पावर एंड फ्यूल में जैसे वाटर एक्सपेंसेस हो गए, ये दे सकते हैं 17,880, ये दे दिया हमने। कोई रेंट है वो दे सकते हो। जो जो रिपोर्ट करते जा रहे हैं उनको टिक भी कर लेते हैं साथ में, ताकि समझने में आसानी हो। बोलते हैं कोई रेंट हो, रेंट हमारा यहाँ पे है नहीं। इसके अलावा कोई रिपेयर टू बिल्डिंग हो, बिल्डिंग का कोई रिपेयर है तो वो दे सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे नहीं है बिल्डिंग का रिपेयर। फिर उसके बाद रिपेयर टू मशीनरी है तो वो दे सकते हैं, मशीनरी का भी रिपेयर नहीं है यहाँ पे। उसके बाद एम्प्लॉयज़ के लिए आ जाता है, जो एम्प्लॉयज़ को कंपनसेशन दिया है, जैसे कि अगर सैलरी है तो वो दे सकते हैं। तो यहाँ पे सैलरी की बात करें, ये दिया हमने 335 की सैलरी दी है, 335 का अमाउंट लिख लिया मैंने यहाँ पे, ठीक है, इसकी मार्किंग कर लेते हैं। फिर उसके बाद बोलता है कि कोई बोनस है वो दे सकते हैं, कोई मेडिकल एक्सपेंसेस है रीइम्बर्समेंट कराया है तो वो दे सकते हैं, नहीं मेडिकल एक्सपेंसेस नहीं है। लीव इनकेसमेंट, ग्रेजुएटी, इसके अलावा कोई और है तो दे सकते हैं। इसके अलावा और कोई कंपनसेशन हमने एम्प्लॉय को दिया नहीं है। इसके बाद नीचे आ जाते हैं, इंश्योरेंस की डिटेल्स है तो वो दे सकते हैं, जैसे कोई आपने अगर इंश्योरेंस किया है। इसमें सबसे पहले workman and staff welfare expenses वो है तो वो दे सकते हैं। हमारे पास स्टाफ वेलफेयर एक्सपेंसेस ये रहा 35, 781 ये लिख दिया हमने, इसको कर दिया मार्क। इसके अलावा entertainment, hospitality, conference, sales promotion या एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंसेस है तो वो दे सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे इस तरह का कोई भी नहीं है। मेंबरशिप एंड सब्सक्रिप्शंस है, नीचे आ जाते हैं। कमीशंस के अंदर अगर कोई कमीशन से रिलेटेड एक्सपेंसेस है वो दे सकते हैं। कन्वेंस का है दोस्तों, ये रहा कन्वेंस का है, और कन्वेंस के एक्सपेंसेस यहाँ पे देख लेते हैं। अगर कन्वेंस का एक्सपेंसेस हो तो कन्वेंस का नहीं है, ये इंश्योरेंस से रिलेटेड है। अगर कोई इंश्योरेंस वगैरह है तो मेडिकल इंश्योरेंस हो गया या अदर इंश्योरेंस हो गया, तो इंश्योरेंस से रिलेटेड कोई भी एक्सपेंसेस नहीं है। कमीशन से रिलेटेड भी कोई भी एक्सपेंसेस नहीं है। कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। ये बोलते हैं कि क्या यहाँ पे जो कंपनसेशन है वो 22 के 11th के अंदर नॉन रेजिडेंट को पे किया जा रहा है, नहीं, नो पे क्लिक कर दिया। कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। कोई रॉयल्टी है वो दे सकते हैं, प्रोफेशनल चार्जेस है, ठीक है, वो दे सकते हैं। जैसे कि प्रोफेशनल चार्जेस की बात करें तो ये दिया हुआ है हमने अकाउंटिंग चार्जेस, ठीक है, तो ये प्रोफेशनल चार्जेस के अंदर आ जाएगा, अदर्स में आ जाएगा। 71,000 रुपये का अमाउंट दिया है professional charges. Hotel and building का कोई एक्सपेंसेस है वो दे सकते हैं। कन्वेंस एक्सपेंस है तो दे सकते हैं। कन्वेंस इसको टिक कर लेते हैं। कन्वेंस हमारा ये रहा 32,380 का, तो 32,380 का कन्वेंस एक्सपेंस दे दिया मैंने, इसको कर दिया मार्क, ठीक है। फिर है इस फेस्टिवल एक्सपेंसेस है, मेंबरशिप सब्सक्रिप्शन है, यहाँ पे club expenses, festival celebration expenses, ये रहा दिवाली एक्सपेंस को आप यहाँ डाल सकते हो 17,500 को फेस्टिवल सेलिब्रेशन एक्सपेंसेस की भी मार्किंग कर ली। अभी प्रोफेशनल एक्सपेंसेस भी है, तो देखो 71,000 का ये हो गया और 23 का ये हो गया, तो अगर मैं जोड़ लूँ दोनों को इकट्ठा लिखना पड़ेगा प्रोफेशनल के अंदर, ये 94,000 का। तो प्रोफेशनल एक्सपेंसेस जो हमने लिखा है यहाँ पे इसको 94,000 का कर सकते हैं टोटल, इसमें अकाउंटिंग चार्जेस और प्रोफेशनल एक्सपेंसेस भी ऐड हो गया, ये हो गया। इसके अलावा टेलीफोन एक्सपेंसेस है, तो नीचे करते हैं स्क्रॉल, स्कॉलरशिप, ये रहा टेलीफोन एक्सपेंसेस, यहाँ पे लिख देते हैं कितना है 14,077 का अमाउंट। टेलीफोन एक्सपेंसेस लिख दिया हमने, राउंड ऑफ है। उसके अलावा ये थोड़े बहुत कुछ एक्सपेंसेस बच गए हैं। ऑडिट फ़ी है 5,000 का, नीचे करेंगे interest, donations, other expenses, bad debts, audit fee, ये लिख दिया मैंने 5,000 का ऑडिट फ़ी हो गया, इसकी मार्किंग कर ली हमने। बैंक चार्जेस है, बैंक चार्जेस का ऑप्शन है नहीं यहाँ पे। Membership subscriptions, printing, stationery, round off, 4-5 expenses बच चुके हैं बस। स्कॉलरशिप है, क्लब एक्सपेंसेस है। अब क्या करते हैं, अदर एक्सपेंसेस में जाके जो भी एक्सपेंसेस बचा है यहाँ पे आप इसको रिपोर्ट कर सकते हो, उसका नाम और अमाउंट दोनों चीज़ लिख सकते हो। जैसे ये बैंक चार्जेस है तो बैंक चार्जेस को कॉपी कर लिया, यहाँ लिख दिया हमने बैंक चार्जेस, इसका अमाउंट लिख देंगे 21,457, ये हमने लिख दिया बैंक चार्जेस का। ऐड अनदर पे क्लिक किया, ये ओके हो गया हमारा। मेंबरशिप एंड सब्सक्रिप्शन से कॉपी कर लिया, यहाँ कर दिया पेस्ट। कितने का अमाउंट है ये 1250 का है, ये लिख दिया हमने। ऐड अनदर पे क्लिक कर दिया, इसकी मार्किंग कर लेंगे। प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी है, कॉपी किया और यहाँ लिख दिया मैंने प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी। कितने का हो गया, 14,700 का। ये लिख दिया प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी, इसकी कर दी मार्किंग। उसके बाद आता है राउंड ऑफ, कॉपी किया और ऐड अनदर पे क्लिक करके राउंड ऑफ ले लिया। राउंड ऑफ कितने का है, 207 रुपये का है। ऐड अनदर पे क्लिक किया, राउंड ऑफ वाले को रेड कर दिया। इसके अलावा और कोई एक्सपेंसेस नहीं है तो ऐड अनदर को हटा सकते हो। ठीक है, टोटल एक्सपेंसेस हमने ये लिख दिया। अभी सेव वाले बटन पे क्लिक करना है तो अदर्स एक्सपेंसेस हमारे उठ के आ जाएंगे। इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ दिखेगा आपको, ये देखते हैं अदर एक्सपेंसेस इतना हो गया। ठीक है, अभी नेट प्रॉफिट तो निकल के आया 9,72,111 का, देख सकते हैं 9,72,112। तो 1 रुपये का राउंड ऑफ है। आप चाहो तो अदर एक्सपेंस में जो राउंड ऑफ हमने लिखा है वो यहाँ पे 1 रुपये कम कर देते हैं, 206 कर देते हैं। 9,72,112 हो गया, 9,72,112 हो गया। ठीक है, अभी ऐड पे क्लिक कर देना है। यहाँ से दोस्तों हमने अपने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की डिटेल दे दी, ये हमारा आ गया प्रॉफिट, इसी के ऊपर टैक्स लगे। अभी कंफर्म पे क्लिक कर देना है। कंफर्म पे क्लिक कर दिया, नीचे आएंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे। अब यहाँ पे अदर इन्फॉर्मेशन में पूछता है, अदर इन्फॉर्मेशन में कुछ बेसिक डिटेल देनी होगी, जैसे मेथड ऑफ अकाउंटिंग हो गया, मेथड ऑफ स्टॉक हो गया। जैसे कि देख सकते हैं मेथड ऑफ अकाउंटिंग मर्चेंटाइल लिया हुआ है। ठीक है, हमने चेंज नहीं किया है, मेथड को चेंज नहीं किया है, नो पे क्लिक कर दिया। बाकी सब डिटेल ठीक है, ओके पे क्लिक कर देंगे, कंफर्म कर देंगे। बस इसको कंफर्म करना है और कुछ नहीं करना। ठीक है, कंफर्म हो गया। नीचे आ जाते हैं। अब यहाँ पे कंप्यूटेशन ऑफ इनकम आएगा फ्रॉम बिजनेस और प्रोफेशन। तो हमारी बिजनेस से इनकम है तो यहाँ पे बता देगा कि आपकी टोटल इनकम ये बनी, ये देख सकते हैं 9,72,112 का, इसी के ऊपर हमारा टैक्स लगना है। ठीक है, ये हमारी इनकम कहाँ से आ गई, बिजनेस से आ गई। अभी क्या करना है, कंफर्म पे क्लिक कर देना है। कोई लॉस है नहीं, अगर लॉस होता तो वो कैरी फॉरवर्ड होता। नीचे स्क्रॉल करते हैं, इसके बाद करंट ईयर का कोई भी लॉस जो है आपका कैरी फॉरवर्ड हो रहा है, तो मैंने बताया हमारा इस तरह का कुछ है नहीं, तो बस आपको इस पर क्लिक करके कंफर्म कर देना है और कुछ नहीं करना। नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे जाके कंफर्म कर देंगे।
ठीक है, कोई ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस है वो पूछ रहा है, तो ये भी नहीं है हमारा, इसको भी कंफर्म कर देंगे। यहाँ से कंप्यूट एंड सेट ऑफ का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक कर दोगे तो हमारा कुछ है नहीं, ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस अगर होता तो सेट ऑफ हो जाता। नीचे आ जाएंगे, नीचे आने के बाद पास्ट ईयर लॉसेस जो ब्रॉड फॉरवर्ड होगा या करंट ईयर लॉसेस जो ब्रॉड फॉरवर्ड होगा उसकी डिटेल पूछ रहे हैं। कंप्यूट सेट ऑफ पे क्लिक करना है। अब ये शेड्यूल है income chargeable to tax at special rate. Income जो स्पेशल रेट पे चार्ज होगा उसकी डिटेल आपकी यहाँ पे जाएगी। दोस्तों देख सकते हैं इस तरह की कोई भी डिटेल नहीं है हमारी स्पेशल रेट पे जो चार्ज हो, तो कंफर्म पे क्लिक कर देना है। उसके बाद AMT है, अल्टरनेट मिनिमम टैक्स, ये वाला शेड्यूल है, तो AMT हमारे पे एप्लीकेबल नहीं है। देख सकते हैं टोटल इनकम ये हो गई और इस पर जो टैक्स है वो हमारा इस अमाउंट पे बनेगा। ठीक है, कंफर्म पे क्लिक कर दिया तो AMT जो है हमारे पास एप्लीकेबल नहीं होगा, अल्टरनेट मिनिमम टैक्स। उसके बाद इसका कोई क्रेडिट भी नहीं है, इसलिए कंफर्म पे क्लिक कर देंगे इसके शेड्यूल्स को। नीचे स्क्रॉल करेंगे, अब आता है कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम, इस पर क्लिक करेंगे। जो टोटल इनकम है वो आपको बताएगा कि आपकी टोटल इनकम कितनी है। तो टोटल इनकम कितनी हो गई मेरी 9,72,112 की। ठीक है, इसके अलावा और कोई इनकम नहीं है, जैसे सैलरी से इनकम या हाउस प्रॉपर्टी से या कैपिटल गेन से इनकम नहीं है। 9,72,112 की इनकम हो गई। अब इसी के ऊपर मेरा जो टैक्स बनेगा, कंफर्म पे क्लिक कर दिया। कोई भी लॉस नहीं है करंट ईयर का या जो कैरी फॉरवर्ड होना है, या कोई भी टैक्स हमारा नहीं पे है, जैसे TDS या TCS या एडवांस टैक्स या सेल्फ असेसमेंट टैक्स। अब ये बोलता है जो टैक्स है वो टोटल इनकम पे लगेगा, उसकी कैलकुलेशन, उसकी कंप्यूटेशन की बात करता है कि कंप्यूटेशन जो है टैक्स लाइबिलिटी टोटल इनकम पे कितनी बन गई। तो मेरी जो टैक्स लाइबिलिटी बन गई वो टोटल इनकम पे वो ये बन गई दोस्तों, ये देख सकते हैं। यहाँ पे अमाउंट जो बन रहा है वो 1,29,030 का टैक्स पेबल बनता है। ठीक है, आप चाहे तो अभी भी पे कर सकते हैं या पे लेटर पे क्लिक करके बाद में पे कर सकते हैं। ठीक है, तो क्या कर रहे हैं, पे लेटर पे क्लिक कर लिया, हमारी रिटर्न रेडी हो गई है। प्रीव्यू रिटर्न पे क्लिक करेंगे, 1,29 का अमाउंट पेबल बना है, इस पर क्लिक कर लिया। अभी आपको क्या करना होगा, सबसे पहले प्लेस देना होगा, दिल्ली लिख दिया यहाँ से और ऑथराइज सिग्नेचर को सेलेक्ट कर लिया। ऑथराइज सिग्नेचर को सेलेक्ट करने के बाद प्रोसीड टू प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे। यहाँ से आपको रिटर्न का जो प्रीव्यू है वो दिख जाएगा। ये देखते हैं दोस्तों, रिटर्न का हमारा प्रीव्यू रेडी हो गया, हमारी ITR 3 ready हो चुकी है, प्रिपेयर हो चुकी है। अभी आपको क्या करना है, प्रोसीड टू वैलिडेशन पे क्लिक करना है।
ठीक है, अभी ये रिटर्न को वैलिडेट करेगी, अगर कुछ एरर होगा तो बता देंगे कि ये एरर है। देख सकते हैं रिटर्न सक्सेसफुली वैलिडेट हो चुका है। अब आपकी ITR prepare हो चुकी है फाइलिंग के लिए। आपको क्या करना है, सिंपली प्रोसीड टू वेरिफिकेशन के लिए बोलता है, चाहे तो आप इसके डाउनलोड कर सकते हैं जेसन फाइल को डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद ये फाइल जो है वो अपलोड होगा। ये बोलते हैं कि डाउनलोड सेक्शंस के अंदर आपको मिलेगा, डेल में जाके मिलेगा। ये डाउनलोड सेक्शंस में जाके और यहाँ से डेल के नाम से फोल्डर है उसके अंदर मिल जाएगा। ये देखते हैं दोस्तों, ये आ गया हमारा जेसन फाइल। ठीक है, अब क्या करना है, प्रोसीड टू वेरिफिकेशन पे क्लिक करोगे। वेरिफिकेशन पे क्लिक करने के लिए अब आपको यहाँ पे अपना इनकम टैक्स का यूज़र आईडी एंड पासवर्ड लिखना होगा और पासवर्ड लिखने के बाद पोर्टल पे लॉगिन कर लेगा, फिर वेरीफाई कर लेगा। अगर आपको पोर्टल पे यहाँ इस यूटिलिटी के थ्रू वेरीफाई नहीं करना तो सिंपल है, आपको क्या करना है, इसे मिनिमाइज़ कर लेना। मिनिमाइज़ करने के बाद इनकम टैक्स पोर्टल पे आ जाना। इनकम टैक्स पोर्टल पे आने के बाद ई फाइल पे जाके इनकम टैक्स रिटर्न पे जाना है, फाइल इनकम टैक्स रिटर्न पे जाना है। यहाँ से बस आपको क्या करना है, असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करना है, जैसे असेसमेंट ईयर 21-22 हो गया, और ऑफलाइन वाले ऑप्शन को ले लेना। यहाँ से फाइलिंग टाइप ओरिजिनल और यहाँ से आप ITR को सेलेक्ट कर लेना। कंटिन्यू पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको जेसन फाइल अटैच करना है। जेसन फाइल अटैच करने के बाद प्रोसीड टू वेरिफिकेशन पे जाके DSC या EVC का यूज़ करके वेरीफाई कर सकते हो। अगर ऑडिट के केस के अंदर ITR 3 file कर रहे हो तो डिजिटल सिग्नेचर मैंडेटरी है, उस केस में आप आधार का यूज़ करके ITR 3 को प्रिपेयर कर सकते हो। तो दोस्तों देखा आपने, ऐसे आपको ऑफलाइन टूल का यूज़ करके, ऑफलाइन यूटिलिटी का यूज़ करके ITR 3 को प्रिपेयर करना है और फाइल करना है न्यू ई फाइलिंग पोर्टल पे। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।